कितना आसान होता है ना, बड़ी-बड़ी ख्वाई से पालना, बड़ी-बड़ी छाय जताना, बड़ी-बड़ी सपने पालना, कि यार, मुझे भी ऐसे करना है, और मुझे भी यही चाहिए है, और जब जरूरते पूरी ना हो ना, तो फिर सपने चुरू-चूर हो जाते हैं और साथ में गुष्छा भी आता है और कब बिलेगा मुझे ये कब होगा ये सब चीजे आती है लाइक में सोच में माइंड में दिमाग में मेरे तो कानी कुछ इस तरह है दोस्तों क्वेजेंद्र ने कि मैं आपके लिए लेकर आया हो संदर प्रेणादा कहानी और जो कहनी कुछ इसतर है मैं बताने जा रहा हो आपको कि लड़का होता है 12th class में पढ़ रहा होता है अपने घर वालों से अपने ममी डैडी से बहुत बड़ी-बड़ी बादे करता है कि मुझे ममी ये चाहिए या डैडी मुझे ये चाहिए मुझे लेना है मुझे ओ लेना है तो परिस्ति घर के कुछ इस तरह होती है कि घर वाले पूरी नहीं कर पाते हैं पच्चों के बड़े-बड़ी डिमांड्स होते हैं तो फिर पहले लैप्टॉप की डिमांड थी लैप्टॉप की डिमांड तो पूरी कर दी फिर रही बाइक की डिमांड तो बाइक फिर थोड परस को इन इजाजत ने किसी को छुने के, डैडी ने हमेसा अपनी पास रखाया रहता था, और ना ममी को इजाज़त ना बहहिन किसी को इजाज़ा देती घर में चूने के पर्स को और साथ में एक दिन गुस्षा आया कि डैडी मेरे सपने पूरी नहीं कर रहे हैं मुझे बाइक चीए लैपटॉप तो अल्री जे रिया था तो फिर गुस्षे में डैडी के जूते पहन के घर से भाग गया और पर्स भी उ जलके आये थी जो उसके पाओं में चूप रहा था और उसको गुस्षा भी बहुत आ रहा था अब पाओं कट गया अचाब पाओं कट गया तो पिर जाता ही मन प्रोधित हो रहा था अंदर से बच्चे का तो फिर ऐसे जाके था कि हा रही वो बस इस्टेंट तक पहुंचत कि हैं देखता है इंतिजार करता है फिर सोचता है यार पर्स लाया हूं में ठाके घर से देखता हूं पर्स में क्या रखाया डेडी ने ऐसा तो फिर पहली पर्ची निकालता उसमें लिखा हुआ था कि गुपता जी के 40,000 रुपे बकाया है लैपटॉप के लिए तो बच् पर्ची में लिखा था कुछ घर की जरूरते जो देने को बाकी थे तीसरी पर्ची में लिखा था कि पुराना इस्कोटर दीजिए और साथ में पैसा भी और नहीं बाइक ले जाईए तो लड़के को जड़ से अपने अंदर खुशी सी जहर दोड़ती है और वह पापा ने मेरी डिमांड रखी है मुझे देंगे तोड़के घर जाता है जब घर जाता है तीस से पैटीस मिनट लग जाते है फिर उसके बाद घर जाके देखता है तो कोई घर में नहीं होता है सब अपने काम के लिए निकले हुए होते है तो उसके लिए सोचा गया था कि अभी मैं रोने लगता है कि यार पापा आप बहुत स्ट्रॉंग हो और हमारी कितनी हसी से हमारे हमारे उसको टाल देते हो और हमारे साथ फिर भी कितने खुस हो मैंने आपके आपके जैसे बनना है मुझे भी आपके जूते मैंने पहन के गया था मेरी पैर कड़ गया और हम आपको कि कि मुझे यह चाहिए वो चाहिए तो फिर उसने प्रॉमिस किया अपनी डाइडी से कि मैं आपके जैसे मेहनत करूँगा अपनी जिन्दगी में भी और एक तिन बहुत बड़ा आद में बनूगा तो फिर कहानी हमें जिन्दगी में कभी यह से डायरेक्शन में जाते हैं कि ज तो घर की प्रिस्तियां कुछ इस तरह होती हैं तो समझना बहुत आसान नहीं होता है जल्दी से कुछ तायम लगता है और मैं आपके लिए लेकर आओंगा नेक्सी स्टोरी तक तक के लिए आप देखते रहिए और मुस्कराते रहिए खुश रहिए